हेलो दोस्तों, कैसे हैं? देखिए ये ऐसे लहरिया वाली डिज़ाइन बनाएँगे। ये दो कलर की में बन सकती है, कई कलर में बन सकती है। लास्ट में सीज़न के जो आपके थोड़े थोड़े ऊन बचे हों, उससे सारे कलर में एक इस कलर से, एक इस कलर से आप बना सकते हैं। ये बेसिकली मैं एक सॉक्स बना रही हूँ, लेकिन अभी मैं आपके साथ इस डिज़ाइन का पैटर्न शेयर करूँगी। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए फोर के multiple, four plus four plus four plus ऐसे फंदे हम लेंगे और हमारी डिज़ाइन की सेटिंग ये लहरिया वाली डिज़ाइन बहुत अच्छी बन जाएगी। तो यहाँ पे मैंने सोलह फंदे लिए हैं और दो कलर खाली यूज़ कर रही हूँ जिससे ज़्यादा कंफ्यूजन ना हो। मैंने यहाँ नीचे थोड़ा सा बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर के बाद ये क्रीम और पिंक कलर लिया है मैंने। पिंक कलर का अब क्रीम कलर से मेरा बन गया है। बेसिकली ये दो सलाइयों की डिज़ाइन है, लेकिन ये चार सलाइयों में कंप्लीट होती है, क्योंकि दो सलाइयाँ बिल्कुल सिंपल प्लेन उल्टी सीधी होती हैं, इसलिए। तो चलिए अब यहाँ सपोज़ हम फ़र्स्ट रो से बना रहे हैं तो हम अपने पिंक कलर से ये पहला फंदा सीधा बना लेंगे, ठीक है? और इसको बहुत टाइट नहीं रखेंगे, क्योंकि पीछे से फिर वो सुकड़न सी आएगी। ये देखिए, जैसे ये फंदे क्रॉस हुए हैं ना तो इसे लूज लूज रखेंगे, नहीं तो ये ऐसे सुकड़न सी आ जाएगी। श्रिंक सा लगेगा ऐसा, जैसे खिंचा खिंचा सा। अब देखिए, एक फंदा हमने अपने पिंक कलर से बिन लिया, उसके बाद इस तरह से सिलाई को इंसर्ट कर लेंगे आगे से। एक, दो, तीन। तीन फंदे बिना बुने हमने इस सिलाई पे स्लिप कर लिए। एक ये फंदा तो चार फंदे हो गए ना तो इसीलिए चार चार के मल्टीपल में हमने फंदे रखे हैं। फिर एक फंदा उतार सॉरी, पिंक कलर से सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, पिंक कलर से हमने सीधा बुन लिया और फिर एक, दो, तीन बिना बुने उतार लिए। फिर एक से पिंक बुन लिया, फिर एक, दो, तीन बिना बुने उतार लिए। फिर एक सीधा बुन लिया पिंक से और लास्ट में ये तीन फंदे बचे जिनको हम बिना बुने ही इस तरह से उतार देंगे। ये हमारी फ़र्स्ट रो थी। सेकेंड रो जो कि हमारी रॉन्ग साइड की रो होगी, इसमें हमें क्या करना है, हमें ये जो पहला फंदा है उसको हमने अपने पिंक कलर से उल्टा बनाना है, ठीक है। और ये बीच वाला फंदा जो है इसको बिना बुने उतार लेंगे और फिर एक, दो और एक ये तीन, तीन पिंक उल्टे बना लिए और ये बीच वाला फंदा फिर आ गया, तो इस बीच वाले फंदे को बिना बुने उतार देंगे। ये देखिए कुछ कुछ ऐसा दिखेगा, तीन उल्टे पिंक से, एक, दो, तीन और ये बीच वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे। फिर तीन फंदे पिंक से उल्टे, दो, तीन, फिर ये बीच वाला फंदा ऐसे उतार लेंगे बिना बुने ही। और लास्ट में स्टार्टिंग में हमारे पास एक पिंक था, एंड में हमारे पास दो पिंक होंगे, एक और ये दो, दोनों को हमने बुन लिया। तो बस दो, इन दो सिलाइयों में सीधी और उल्टी तरफ़ हमने अपना फंदे को चेंज किया है। अब हमारी थर्ड रो जो कि राइट साइड की है, हम पिंक कलर से पूरी ही सीधी बनाएँगे, नॉर्मल जैसे सीधी निट करते हैं।
दो, तीन, चार, पाँच, छ, इसी तरह मैं पूरी कंप्लीट कर लेती हूँ। अब ये फोर्थ रो उल्टी साइड की है, इसे हम पूरी टोटल जैसे सिंपल पर्ल बनते हैं, उल्टी सिलाई दो, इसी तरह से नॉर्मल जैसे उल्टा बनाते हैं, ऐसे हम पूरी सिलाई सारे फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए, ये चार सिलाइयों का पैटर्न बनके तैयार हो गया। फिर इसी तरह से हमें अपने नेक्स्ट कलर को पहला फंदा क्रीम बनाएँगे, तीन फंदा बिना बुने होता, सेम वही चीज रिपीट करनी है और बस कलर चेंज करने जाना है। तो आप अपने मल्टी कलर भी यूज कर सकते हो। बस मैं एक फंदा बना के आपको दिखा देती हूँ। ये देखो, एक बन गया, दो तीन पिंक बिना बुने उतार लिए, फिर एक क्रीम, फिर तीन पिंक, फिर एक क्रीम, एक दो तीन पिंक बिना बुने उतारे, एक क्रीम, लास्ट में तीन पिंक बचे, इन्हें उतार लिया। जैसे हमने ये वाली सिलाई बनाई थी सेम वैसे ही बनाएँगे और इसी तरह से अपने पैटर्न को कंप्लीट करेंगे। I hope बिल्कुल ही इजी है। आप लोग अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इसे डाल के इसका वो कर सकते हैं, फायदा उठा सकते हैं। तो प्लीज जो इससे पहले वाली वीडियो थी उस पर आपने बहुत ही अच्छा रिस्पांस दिया, प्लीज ऐसे ही मोटिवेट करते रहें। अब तो इतने निटिंग चैनल है, अगर हम एक दूसरे को ही सपोर्ट करें तो हमारी अच्छी खासी कम्युनिटी है। तो प्लीज इस बात पे ध्यान दें और मोटिवेट करें। एक लाइक मेरा ही नहीं, किसी का भी चैनल आप देख रहे हो, आप सोचो कितनी मेहनत होती है। आप एक लाइक और शेयर से आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन उसके ऊपर बहुत फर्क पड़ता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। प्लीज मिलते हैं अगले वीडियो में और आपके साथ मिलके कुछ अच्छा सा बनाते हैं।